आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एलपी इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का जो सिक्स नंबर चैप्टर है, उसको हम लोग यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। पूरे कंप्लीट चैप्टर को यहाँ पे हम कवर अप करेंगे। ये इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का चैप्टर चल रहा है। इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का ये सिक्स नंबर चैप्टर है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। जल्दी से आप लोग लाइव आ जाइए और इसे क्या कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। साथ ही साथ हम इस क्वेश्चन इस चैप्टर ख़त्म होने के तुरंत आपको हम इसका जो क्वेश्चन है वो भी प्रैक्टिस करवा देंगे। ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और दोबारा आपका रिवीजन हो जाए। चलिए सबसे पहले समझते हैं Soldering के बारे में। <coughs> Soldering क्या है? यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो धातु के दो या दो से अधिक भागों को आपस में उसमें विधि द्वारा जोड़ने जोड़ा जाता है, उसे हम Soldering कहते हैं। आपने देखा भी होगा कि आप, आपके, आपने कभी-कभी जब पहले के ज़माने में क्या होता था, जब आज से दो तीन साल चार साल दो तीन चार साल या पाँच साल पहले चले जाइए तो जब आप किसी भी चीज़ को बनवाने जाते थे, जैसे इलेक्ट्रिक कोई भी सामान बनवाने जाते थे, तो उसमें से दो भागों को, दो धातु को आपस में जोड़ने की जो प्रक्रिया होती थी उसे हम लोग Soldering कहते थे। इस विधि में जोड़ने के लिए प्रयोग होने वाला माध्यम कौन सा होता है? सोल्डर कहलाता है। अर्थात दो या दो से अधिक पार्ट्स को सोल्डर के माध्यम से जोड़ना Soldering कहलाता है। ठीक है, सोल्डर या फिल्टर धातु का गलनांक सदैव जोड़ी जाने वाली वस्तुओं के गलनांक से क्या होता है? कम होता है। नहीं तो पता चलेगा कि उसको भी गला रहे हैं तो साथ ही साथ वो दोनों जिसको आप जोड़ने जोड़ने वाले हैं वो दोनों भी आपस में गल चुका है। इसका जो गलनांक बिंदु होता है 420 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? 420 डिग्री सेल्सियस। Soldering में गलनांक को बढ़ाने के लिए एंटीमनी तथा गलनांक को घटाने के लिए विस्मत धातु मिलाई जाती है। क्वेश्चन आपसे कभी कभी पूछ दिया जाता है कि गलनांक को बढ़ाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है और घटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो घटाने के लिए विस्मत धातु का यूज करते हैं और बढ़ाने के लिए एंटीमनी का, ठीक है, एंटीमनी का यूज करते हैं। ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। आगे चलते हैं। इसमें क्या होता है कि Soldering एक प्रकार का कच्चा जोड़ होता है। यह कंपन पर खुल जाता तथा अधिक लोड सहन नहीं कर पाता। जो Soldering आप लोग करते हैं, आप सोचिएगा कि जो पहले वाला जो धातु था वैसा हो जाएगा तो नहीं होता है। Soldering जो है ज़्यादा लोड सहन नहीं कर सकता और ज़्यादा गर्म होने पर यह छूट जाएगा। Soldering से लाभ एवं हानि क्या होता है? तो लाभ इससे क्या क्या होता है? पहला लाभ देखिए, इसे कम तापमान पर शीघ्र जोड़ा जा सकता है, ठीक है, कम ताप पर शीघ्र आप जल्दी जोड़ सकते हैं। Soldering में विशेष अनुभव या दक्षता की आवश्यकता नहीं होती, आप कोई भी ऐसा नॉर्मल व्यक्ति भी जोड़ सकता है, ठीक है। इसके द्वारा पतली सीट तारों और छोटे पाइप्स को अस्थायी अस्थायी रूप से जोड़ा जाता है। इस जोड़ में कम लागत आती है, इस जोड़ में क्या होती है, बहुत ही कम खर्चा होती है, ठीक है। आ, हम लोग तो हम भी एक Soldering आयरन खरीदे हुए थे, जब हमको कोई बल्ब वल्ब बनाना होता था तब हम उसका यूज करते थे। हानि क्या है, यह कच्चा टाका होता है, मतलब एक तरीके से कच्चा जोड़ होता है, ये जल्दी गर्म या थोड़ा सा भी गर्म होने पर यह खुल जाता है। इसमें मोटी शीत पार्ट्स पर नहीं लगाया जा सकता, जिससे मोटा मोटा चीज़ को जोड़ इसे नहीं जोड़ सकते, ठीक है। आगे देखिए, Soldering के लिए आवश्यक सामग्री का विवरण यहाँ दिया हुआ है। टाका है, कच्चा या पक्का जैसा उपयुक्त ये होता है और ये फ्लक्स होता है, इसे आवश्यक सामग्री के रूप में इसमें फ्लक्स भी मौजूद होता है। ब्लो लैंप, भट्टी इत्यादि धातु को गर्म करने के लिए, उसके बाद फाइल, सैंड पेपर इत्यादि जो है Soldering को साफ करने के लिए ये सारे आपके सामग्री है Soldering के लिए आवश्यक है। उसके बाद पानी का बर्तन होना चाहिए, उसके बाद Soldering आयरन होना चाहिए। ये आप देखे होइएगा, इस तरीके का मेरे पास भी है, ये भी है और ये भी है, ये ठीक है।
इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको वायर बोलते हैं, Soldering वायर बोलते हैं, ठीक है। आगे देखिए अगला है Soldering के प्रकार कितने होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका नर्म सोल्डर होता है, दूसरा कठोर सोल्डर होता है, ठीक है। आगे देखते हैं नर्म सोल्डर क्या है, कठोर सोल्डर क्या है, ध्यान से देखते चलिए। देखिए ये Soldering एवं ब्रिजिंग का ये चैप्टर है, इसलिए कंप्लीट चैप्टर हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं, कंप्लीट थ्योरी आपको बताएंगे, ठीक है। सॉफ्ट सोल्डर क्या होता है, सॉफ्ट सोल्डर इसका प्रयोग पतली सीटों को जोड़ने के लिए किया जाता है। इसके अलावा छोटे छोटे पुर्जों तथा तारों को जोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यह लैड सिथ टीन, लैड जो है लैड तथा टीन को मिलाकर तैयार किया जाता है। क्वेश्चन आपसे खड़े खड़े पूछेगा कि सोल्डर के मिश्र धातु कौन कौन है, सोल्डर किन मिश्र धातु से मिलकर बना हुआ है, तो लेड से और टीन से मिलकर तैयार किया जाता है, ठीक है। इसमें दो या दो से अधिक पार्ट्स को जोड़ा जाता है। तांबे या एल्युमिनियम के छोटे छोटे जोड़ों की Soldering करने में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, यह सरलता से Soldering आयरन द्वारा पिघलाया जाता है। Soldering, सोल्डर में टीन की मात्रा जितनी अधिक रखी जाती है उतना ही उसका गलनांक क्या होता है, कम होता जाता है। सूक्ष्म आकार के विद्युत उपकरण हेतु 50-50% टीन लेड वाला सोल्डर उपयुक्त होता है। रेडियो टीवी कार्यों के लिए 50-20% टीन वाला जो लेड वाला सोल्डर प्रयुक्त होता है। एल्युमिनियम की वस्तुओं को जोड़ने के लिए टीन 70%, जस्ता 25%, एल्युमिनियम 3% और फॉस्फर टीन टू दो परसेंट मिश्र धातु वाला सोल्डर प्रयोग किया जाता है। एल्युमिनियम सोल्डर का गलनांक होता है 190 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है, 190 डिग्री सेल्सियस। अब देखिए हार्ड सोल्डर क्या है, जो दूसरा प्रकार था। यह देखिए यह तांबा, जिंक और एलॉय का मतलब मिश्रण होता है। इसमें क्या मिला जाता है, तांबा मिलाया जाता है, जिंक मिलाया जाता है तथा अलाय मिश्र धातु। आपसे पूछा जाता है कभी कभी हार्ड सोल्डर किस मिश्र धातु के बने होते हैं, तो तांबा, जिंक और मिश्र धातु के बने होते हैं। आपसे ये ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, सबसे ज़्यादा नरम वाला पूछा जाएगा। इसमें कभी-कभी चांदी भी मिला दी जाती है। इसका गलनांक साढ़े तीन सौ से साढ़े पाँच सौ डिग्री सेल्सियस होता है। यह सॉफ्ट सोल्डर की अपेक्षा हार्ड अथवा कठोर होता है, अर्थात कठोर होता है। यह अधिक गलनांक वाली धातु जैसे कॉपर, ब्रांस, लोहा, स्टील आदि पर सोल्डर करने के लिए प्रयोग की जाती है। इसका गलनांक ऊंचा होता है। यह दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का। कौन कौन हो जाएगा, स्पेल्टर जो सोल्डर होता है, स्पेल्टर सोल्डर क्या है, इसमें तांबा जस्ता का प्रयोग किया जाता है। तांबा इसमें कितना प्रयोग किया जाएगा, पचास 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 परसेंट का या सड़सठ तैंतीस। आपसे ज़्यादा कौन पूछा जाएगा, सड़सठ तैंतीस वाला पूछा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा सड़सठ तैंतीस। और इसमें जस्ता और टीन, जस्ता, तांबा, जस्ता और टीन का प्रयोग भी किया जाता है, जो पचास सैंतीस और तेरह पर यूज होता है। सिल्वर सोल्डर क्या होता है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, आगे हम इसका प्रैक्टिस भी करवा देंगे। इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे रखा हुआ है, आप वहाँ पे जाकर ले सकते हैं। इसका गलनांक जो है स्पैटलर सोल्डर से कम होता है। चांदी की वस्तुओं को टांका लगाने हेतु कॉपर 33% और सिल्वर आपका सड़सठ परसेंट, स्वर्ण आभूषण में टांका लगाने हेतु कॉपर 20%, एजी 10% और सोना जो है 70% आपका यूज किया जाता है, ठीक है। चांदी के आभूषण में टाँका लगाने के लिए 20% आपका कॉपर, चांदी 70%, जस्ता 10%। जर्मन सिल्वर में कॉपर 35%, जिंक पैंतीस पचपन परसेंट, और निकल दस परसेंट का यूज किया जाता है। अब देखिए सॉफ्ट सोल्डर और हार्ड सोल्डर में अंतर क्या होता है, यहाँ देखिए सॉफ्ट सोल्डर में देखिए पहले यह कच्चा टाका होता है और हार्ड में यह पक्का होता है। हार्ड से मतलब भी समझ लीजिए पक्का हो जाएगा। यह किसका, लेड एवं टीन का मिश्र धातु होता है। ये पीतल जो है ना पिताजी, इसको कॉपर और जिंक आदि का मिश्र धातु होता है। इसका जो है जोर बहुत कम तापमान पर पिघल जाता है, इसका अपेक्षाकृत उच्च तापमान पर पिघलता है, ठीक है। हार्ड का मतलब होगा हार्ड मतलब हार्ड मतलब ऊंचे पे पिघलेगा। यह Soldering आयन द्वारा लगाया जाता है, यह भट्टी में गर्म करके वेल्डिंग किया जाता है। यह टाँका हल्की वस्तु जैसे बिजली के तार आदि को जोड़ने के लिए काम आता है। यह टाँका भारी वस्तु जोड़ने जोड़ने को काम आता है। यह जोड़ में नौसेदार chloride N H four C L को फ्लक्स के रूप में काम में लेता है। यह जोड़ में सुहागा बोरेक्स यानी कि borax N A two B four O seven into ten S two, यहाँ से सुहागा बोरेक्स का फार्मूला भी आप याद कर सकते हैं, इसके रूप इसके फ्लक्स के रूप में काम में लेता है। गर्म होने पर यह जोड़ खुल जाता है, ये गर्म होने पर इसके जोड़ नहीं खुलता है। तो फ्लक्स क्या होता है ध्यान से समझिए। फ्लक्स जो पाउडर होता है वो पेस्ट या द्रव के रूप में होता है। ये देखिए जो वो घी की तरह जो होता है, घी के तरह, उसे हम लोग फ्लक्स का पाउडर कहते हैं। ये पेस्ट के रूप में होता है। फ्लक्स का कार्य जोड़ी जाने वाली सतह को ऑक्सीकरण से बचाना तथा सोल्डर को पिघलाना होता है। जो सोल्डर होता है ना उसको पिघलाना होता है। सोल्डर की पकड़ मजबूत बनाने के लिए फ्लक्स को सहायता करता है। यह सतह को साफ रखता है और सोल्डर को फैलने में सहायता करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले पहले हम इसके यूज के बारे में भी नहीं जानते थे, ठीक है। धीरे धीरे जैसे पता चला तो इसका यूज भी करने लगे। फ्लक्स के प्रकार, type of flux two types of होते हैं। कोरोसिव फ्लक्स होता है, नॉन कोरोसिव फ्लक्स होता है। क्या क्या है कोरोसिव और नॉन कोरोसिव, ध्यान से समझिए। कोरोसिव फ्लक्स क्या होता है, ऐसे फ्लक्स जिसमें तेजाब या क्षार की मात्रा होती है उसे कोरोसिव फ्लक्स कहते हैं। ऐसे फ्लक्स आदि धातु पर लगे रह जाए तो क्षति पहुंचाते हैं तथा धातु पर जंग भी लग जाता है, जैसे zinc chloride, hydro hydrochloric acid, नौसेदार इत्यादि। उसके बाद नॉन क्रो नॉन कोरोसिव फ्लक्स क्या होते हैं, नॉन कोरोसिव जो फ्लक्स में क्षार तथा तेजाब की मात्रा बिल्कुल भी नहीं होती। ऐसे फ्लक्स यदि धातु की सतह पर अधिक समय तक रह जाए तो भी किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचता, जैसे तारपीन का तेल, सुहागा, जैतून का तेल, रेजिन, बोरेक्स इत्यादि हो जाएंगे, ठीक है। ध्यान से समझिए। अब विभिन्न प्रकार के कोरोसिव फ्लक्स कौन कौन से हो जाएंगे समझिए। पहला हो गया एच सी एल जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड वाला होता है। एच सी एल जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड तरल रूप में होता है तथा हवा के संपर्क में आने पर धुआं देता है। इसमें जो है पानी में मिलाकर प्रयोग किया जाता है। इसको कैसे प्रयोग करोगे, पानी में मिलाकर इसका प्रयोग कर, किया करना होता है, ठीक है। जी आई देखिए, जी आई गैल्वेनाइज्ड सीटों के लिए हाइड्रोक्लोरिक प्रयोग किया जाता है। जब इसका प्रयोग जिंक पर किया जाता है तो ये रासायनिक क्रिया के कारण जिंक क्लोराइड बन जाता है, ठीक है। कुछ इस तरीके का आपको दिखता है। उसके बाद देखिए हम लोग जिंक क्लोराइड के बारे में समझते हैं। ये कुछ इस तरीके का आपको डिब्बा में पैक करके मिल जाएगा, ठीक है, पैक मिलेगा। जिंक क्लोराइड वाला देखिए, इसका प्रयोग पीतल की सीटों, तांबे की सीटों और टीन की सीटों आदि की Soldering के लिए किया जाता है। Soldering के पश्चात जो है फ्लक्स को पानी से अच्छी तरह साफ कर लिया जाता है। इसका प्रयोग एम एस यानी माइल्ड स्टील की Soldering में भी किया जाता है। ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। अमोनियम क्लोराइड यह सॉल्ट अमोनिया भी कहलाता है। इसका प्रयोग तांबा व स्टील पार्टों की Soldering में किया जाता है। डाई बैटरी में इसे इलेक्ट्रोलाइट के रूप में प्रयोग किया जाता है। Soldering में भी यह तरल पदार्थ के रूप में प्रयोग किया जाता है। गर्म करने पर यह भाप के रूप में उड़ जाता है। स्टेनलेस स्टील सीट की Soldering में हाइड्रोक्लोरिक अमोनिया क्लोराइड तथा जिंक क्लोराइड का मिश्रण प्रयोग किया जाता है। कुछ इस तरीके का दिखता है, आप इसे देख लीजिए फिगर में एक बार। विभिन्न प्रकार के नॉन कोरोसिव जो फ्लक्स होते हैं उसके बारे में यहाँ पे देखिए। जो जो आपके देखिए मोटा मोटी आपको यहाँ पे किस चीज़ की चर्चा किया गया है, तो यहाँ पे बेसिकली सामग्री आपको Soldering एवं Brazing में समझना है किसका यूज कहाँ पे होता है। तो केवल आप लोग ध्यान से देखते भी चलिएगा तो काम चल जाएगा। ऑलिव ऑयल का यूज का कहाँ होता है, देखिए यह एक वनस्पति तेल होता है। यह Soldering पर हल्के तेजाब के रूप में कार्य करता है। कैसा कार्य करता है? हल्का तेजाब के रूप में। अब देखिए ये कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। आगे टैलो देखिए, टैलो कुछ इस तरीके का रबर के समान आपको दिखता है। टैलो इसे जानवरों की चर्बी से बनाते हैं। प्लम्बिंग कार्य में सीटों और पाइपों को Soldering करने में इसका उपयोग किया जाता है, जानवर की चर्बी से। ये देखिए बोरेक्स होता है, इस, इसका प्रयोग Brazing में करते हैं। कुछ इस तरीके का आपको इसका दिया हुआ है डायमेंशन, बोरेक्स फ्लक्स, ठीक है। अगला है पेस्ट। हम लोग यूज किसका करते हैं, जनरली हम लोग पेस्ट का यूज करते हैं। रेजिन जिंक क्लोराइड एवं ग्लिसरीन को मिलाकर पेस्ट बनता है। इसका उपयोग रेडियो, टीवी, इलेक्ट्रॉनिक कार्यों में बारीक तारों को जोड़ने के लिए किया जाता है। ये आपका पेस्ट है, ठीक है। रेजिन, रेजिन या रोजिन क्या है यहाँ पे देखिए, इसका प्रयोग मुख्यतः बिजली के कार्यों में होता है। इसका प्रयोग खाना पकाने के बर्तनों की Soldering के लिए किया जाता है। यह अस्सी डिग्री से सौ डिग्री पर पिघल जाता है। इसे बिरोजा के नाम से भी जाना जाता है। इसे किसके नाम से? रेजिन को बिरोजा के नाम से भी जाना जाता है। कभी-कभी अगर खोद खाद के क्वेश्चन पूछने लगे तो इसे बिरोजा के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। आगे इसका प्रयोग तांबे, पीतल सीटों की Soldering में भी किया जाता है। विभिन्न धातुओं की Soldering करते समय प्रयोग में लाए जाने वाले सोल्डर का मिश्र धातु एवं फ्लक्स का विवरण निम्न प्रकार से दिया गया है। देखिए कुछ विवरण आपको यहाँ पे दिए गए हैं। देखिए धातु है, सोल्डर का विवरण जिसमें कितना कितना परसेंट लेड और टीन रहता है, फ्लक्स यहाँ से तांबा के लिए भी पूछता है तो चालीस साठ तांबा में रहेगा, फ्लक्स अमोनियम क्लोराइड का हो जाएगा। पीतल के लिए चौंतीस छियासठ रहेगा, टीन के लिए सैंतीस तिरसठ रहेगा, एल्युमिनियम के लिए जिंक पच्चीस परसेंट और सत्तर परसेंट आपका टीन रहेगा, और आयरन सीट के लिए आपका पचास पचास परसेंट का रहेगा, गैल्वेनाइज्ड सीट के लिए बयालीस अंठावन का रहेगा, सोने के लिए तैंतीस सड़सठ का रहेगा, चांदी के लिए तैंतीस सड़सठ, उसके बाद जिंक के लिए पैंतालीस पचपन का रहेगा। कभी-कभी आपसे क्या पूछा जाता है, ये आपको नहीं पूछेगा, फ्लक्स आपको नहीं पूछेगा, ठीक है, इतना भी डीप में नहीं जाएगा। फ्लक्स का कार्य क्या है, चूंकि आपसे पचहत्तर क्वेश्चन ही पूछना है तो इसी में से क्वेश्चन पूछ लेगा तो और भी आपके पास टोटल चालीस चैप्टर हम आपको पढ़ाएंगे इसमें। अभी हम लोग छठे चैप्टर पे हैं, टोटल आपको कितने चैप्टर हम पढ़ाएंगे, चालीस चैप्टर आपको पढ़ाएंगे। अभी आपको चौंतीस चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। तो बहुत लंबा मतलब ये है, इसको खींचते आगे चलता है, चलना है हम लोग को। फ्लक्स का कार्य क्या होता है, यह पिघले हुए सोल्डर को फैलाने में सहायता करता है, यह जंग से, जंग लगने से बचाता है, यह गीली सतह को तैयार करता है, यह ऑक्साइड को Soldering करने वाली सतह से दूर रखता है, यह सतह को साफ रखता है। फ्लक्स के कारण जोड़ पूरा और मजबूत हो जाता है। फ्लक्स का चयन आप कैसे करिएगा, तो देखिए Soldering विधि से आप लोग फ्लक्स का चयन कीजिएगा। फ्लक्स का चयन निम्नलिखित को आधार मानकर कीजिएगा। पहला आधार Soldering विधि, दूसरा जोड़े जाने वाले मटेरियल के रूप में, तीसरा Soldering का क्रियाशीलता तापमान के रूप में आप करते हैं। Soldering आयरन के बारे में आप समझिए, किसके बारे में समझना है अब आपको? Soldering आयरन के बारे में समझना है। ध्यान से देखिए, Soldering करने के लिए जिस टूल का प्रयोग किया जाता है उसे Soldering आयरन कहते हैं। वो गर्म होता है इसलिए उसको आयरन कहते हैं। Soldering आयरन के दो तत्व को हमेशा श्रेणी में रखा जाता है। दो तत्व को कैसा रखा जाएगा? श्रेणी में। देखिए ये हेड कॉपर हो गया, ये एज हो गया, ये आपको डायरेक्ट फिगर दे देगा, आपसे पूछेगा। एड जी ये वाला हो गया, एड जो हो गया, इसको सैंक बोलते हैं, इसको वुडन हैंडल, इसको जो लकड़ी वाला हैंडल बोलते हैं, ठीक है। ये आपका Soldering आयरन है एक प्रकार का, कैसा है? Soldering आयरन है, ठीक है। आगे देखते हैं Soldering आयरन के पार्ट्स आपके दिए हुए हैं। पहला हत्था होता है, दूसरा सैक होता है, तीसरा बीट होता है, बीट या टिप, चौथा एज होता है। Soldering आयरन के प्रकार कौन कौन से हैं? तो Soldering आयरन के पांच प्रकार होते हैं जो कि निम्न प्रकार है। प्लेन Soldering आयरन, देखिए ये प्लेन Soldering आयरन कुछ प्रकार, ये छड़ पेंसिल के प्रकार का दिख रहा है। Soldering आयरन का टिप जो है षष्ठ भुजाकार या अष्टभुजाकार होता है। इसका प्रयोग हल्के कार्यों के लिए किया जाता है। प्लेग प्लेन Soldering आयरन से कहते हैं। उसके बाद हैट Soldering आयरन, देखिए ये हैट Soldering आयरन है। इसका देखिए बीट बीट जो है बड़ी व वजन से भारी होती है। इसका आकार कुल्हाड़ी जैसा होता है। यह साधारणतः साधारणतः वह भारी कार्यों में प्रयोग में लिया जाता है। अब देखिए इसे हैट Soldering आयरन कहते हैं। अगला gas soldering iron, gas soldering iron भी बहुत यूज में आता है। इस Soldering आयरन में एक हैलो पाइप व हैलो टिप यानी कॉपर को एक हैलो हैंडल के साथ फिट किया हुआ रहता है, जहाँ Soldering क्रिया लगातार लगाकर मतलब करनी होती है, वह इस आयरन के प्रयोग में लेता है। कुछ इस तरीके का फिगर दिखता है, देख लीजिए एक बार फिगर। इसे हम गैस Soldering आयरन कहते हैं। उसके बाद कटिज Soldering आयरन के बारे में समझिए। यह जो है अत्यधिक कठिन Soldering में इसलिए इस Soldering आयरन का प्रयोग किया जाता है। देखिए ये अत्यधिक कठिन Soldering में प्रयोग किया जाता है, कटिज Soldering आयरन। आगे देखते हैं पांचवा पॉइंट आपके सामने है इलेक्ट्रिक Soldering आयरन। हम लोग जिसका यूज करते थे, हम मेरे पास जो है ये इलेक्ट्रिक Soldering आयरन है। यह आधुनिक Soldering आयरन है, वो सारे इलेक्ट्रिक नहीं थे, ठीक है, ये वाले इलेक्ट्रिक है। यह आधुनिक Soldering आयरन है। इसे जो है बिजली द्वारा गर्म किया जाता है, जिसके सिरे पर तांबे का प्लेन जो टिप लगाया जाता है। इसका प्रयोग बिजली व इलेक्ट्रॉनिक कार्यों के लिए किया जाता है। 190 डिग्री सेल्सियस पर रेजिन कोर Soldering पिघल जाती है। प्रतिरोध को पीवीसी में Soldering करने हेतु जिस Soldering आयरन का प्रयोग किया जाता है उस उस आयरन का जो वाट क्षमता 25 वाट का होता है। कितना वाट का? 25 वाट का होता है। कुछ इस तरीके का दिखता है। अब हम लोग समझते हैं Soldering करते समय ध्यान में क्या क्या बातें रखनी है। पहला कि सोल्डर का पिघलाव बिंदु जो है जोड़ी जाने वाली धातु के पिघलाव बिंदु से कम होना चाहिए। सोल्डर आसानी से फैल जाना चाहिए। सोल्डर मजबूत होना चाहिए। जोड़ी जाने वाली धातु एक दूसरे से भली भांति जुड़ी रहनी चाहिए। Soldering प्रक्रिया कैसी होनी चाहिए? देखिए Soldering प्रक्रिया जो है निम्नलिखित विधि के अनुसार पूरी होनी चाहिए। कार्य सतह को पहले तैयार कीजिए, उसके बाद Soldering आयरन को गर्म कीजिए, उसके बाद टिनिंग कीजिए, उसके बाद टेकिंग कीजिए, उसके बाद प्लॉटिंग कीजिए। हम बारी बारी से सब चीज़ को यहाँ पे बता देते हैं। कार्य सतह को कैसे तैयार करना है, ध्यान से सुनिए। कार्य सतह का इस प्रक्रिया में जोड़े जाने जोर लगाने वाली सतह पर ये धूल या मिट्टी, चिकनाई, जंग, पेंट आदि गंदगी अच्छी तरीके से हटाई जाती है, जिसे जोर अच्छा अच्छा लेगा। इसके लिए रेगमाल, तार, ब्रोस, रेती आदि काम में लिए जाते हैं। चिकनाई आदि को हटाने के लिए स्प्रिट, क्षार आदि काम में लिए जाते हैं। क्षार के साफ करने के बाद कार्य धातु को पानी से धोया जाता है। इसके बाद कार्यखंड या जोड़ पर फ्लक्स लगाया जाता है। यह ऑक्सीकारक होने के कारण गर्म अवस्था में कार्यखंड पर ऑक्साइड नहीं बनाता है। Soldering आयरन को गर्म करना है दूसरा। और देखिए कार्यखंड पर फ्लक्स लगाने के बाद Soldering आयरन की बीट को ब्लो लैंप, ब्लो टॉर्च, भट्टी या गैस फ्लेम पर गर्म किया जाता है। Soldering आयरन के बीट की धारा पर ब्लो टॉर्च की फ्लेम को नहीं रखना चाहिए, अन्यथा उसकी एज जो है ख़राब हो जाती है। फ्लेम को हमेशा फ्लेम की बॉडी पर रखना चाहिए। फ्लेम को हमेशा किस पर रखना चाहिए? फ्लेम की बॉडी पर रखना चाहिए। बीट को उतना ही गर्म करना चाहिए जितने सोल्डर आसानी से पिघलाया जा सके। टिनिंग समझिए, जो Soldering आयरन की बीट गर्म होने के बाद टिनिंग कार्य के लिए उसके बीट पर सोल्डर की एक परत चढ़ाई जाती है जिसे टिनिंग कहते हैं। टिनिंग करने से पूर्व Soldering बीट को वाइस में बांधकर रेती से अच्छी तरीके से साफ कर लेते हैं। टिनिंग के लिए गर्म बीट को पहले नौसदार से रगड़ते हैं, उसके बाद उस पर सोल्डर से को रगड़ते हैं। ऐसा करने से सोल्डर की परत पर बीट अच्छी तरीके से क्या होता है, चढ़ जाता है। टेकिंग क्या होता है, जैसे हम टेकिंग बताए थे तीसरा नंबर, तो टेकिंग देखिए इसमें टेकिंग चौथा नंबर बताए थे, टिनिंग अभी बताए हैं जस्ट, टेकिंग के बारे में समझिए। टेकिंग क्या होता है कि Soldering करने से पूर्व जोड़ से पहले टेकिंग करनी चाहिए। सबसे पहले टेकिंग केंद्र में फिर दोनों किनारों पर करनी चाहिए। इससे जोड़े जाने वाले पार्ट्सों की अलाइनमेंट बनी रहती है और Soldering करने में आसानी होती है। उसके बाद फ्लोटिंग करनी चाहिए। फ्लोटिंग क्या होता है, इस प्रकार से जोड़ में पहले जोड़ की अंदरूनी और बाहरी सतह पर फ्लक्स लगाया जाता है। इसके बाद कार्य को लकड़ी के ब्लॉक पर 45 डिग्री के कोण पर पकड़ा जाता है तथा सोल्डर के छोटे-छोटे टुकड़ों को थोड़ी-थोड़ी मात्रा में जोड़ पर रखकर गर्म Soldering आयरन से उसे पिघलाया जाता है। इसके लिए उसे पॉइंटेज Soldering आयरन या बीटमिंग Soldering आयरन का प्रयोग करते हैं। कार्य को धीरे-धीरे घुमाकर पूरे जोड़ को क्या कर दिया जाता है, भर दिया जाता है। अब समझते हैं सॉफ्ट आयरन, सॉफ्ट जो है Soldering विधि क्या होता है, ध्यान से समझिए। सॉफ्ट Soldering विधि देखिए, पहला, पहला पॉइंट है, निम्न प्रकार से इनकी विधियां होती है। पहला, Soldering की जाने वाली सतह को गर्म करने से पहले, मतलब सतह को सबसे पहले रासायनिक विधि द्वारा साफ कर लीजिए। उसके बाद धातु और जॉब के अनुसार Soldering आयरन व फ्लक्स का चुनाव करिए। जोर लगाने वाले स्थान को पहले थोड़ा सा फ्लक्स लगाया जाता है। गर्म Soldering आयरन की बीट पर फ्लक्स लगाया जाता है ताकि ऑक्साइड दूर हो सके। गर्म, गर्म जो है Soldering आयरन के बीट पर सोल्डर लगाकर जॉब के जोर पर लगाया जाता है ताकि सोल्डर जोड़ के अंदर तक चला जाए। Soldering के पश्चात कार्य को पानी से धो लेना चाहिए ताकि फ्लक्स न खुले। कुछ इस तरीके का आपको वो डायग्राम दिखता है। Soldering विधि अब समझिए कौन कौन सी विधियां हैं। पहली विधियां समझिए, Soldering विधि कई प्रकार की विधियां हैं। पहली विधियां समझ लीजिए, Soldering आयरन विधि। Soldering आयरन इस प्रकार का विधि आप जरूर किसी दुकान में देखे होइएगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स का कार्य होता है, ठीक है। Soldering, सोल्डर कार्ड को जोर पर लग पिघलाया जाता है, न कि Soldering आयरन से बीट पर लगाकर उसे जोड़ तक ले जाया जाता है। इस विधि में वैद्युत कार्य के लिए पैंसठ वाट या एक सौ पच्चीस वाट या दो सौ तीस वाट वोल्टेज एसी वैद्युत Soldering आयरन या सोल्डर कार्ड तथा फ्लक्स की आवश्यकता होती है। मेनली इसे जो विद्युत से चलाया जाता है, एसी विद्युत से चलाया जाता है। आगे इस विधि में वैद्युत कार्य के लिए हो गया। Soldering आयरन के पर्याप्त गर्म हो जाने पर उसकी बीट से टाँका लगाए जाने वाले जोड़ को गर्म किया जाता है। अब जोड़ पर थोड़ा सा फ्लस्क लगाकर सोल्डर कार्ड को जोड़ पर पिघलाया जाता है। जब जोड़ को अच्छी तरीके से सोल्डर से भर दिया जाता है तो सोल्डर कार्ड को हटा लिया जाता है और फिर इसके बाद Soldering आयरन को भी हटा लिया जाता है। ठीक है, कुछ इस तरीके का होता है। अब देखिए ब्लो लैंप ये Soldering है। इस विधि द्वारा सोल्डर Soldering करने के लिए ब्लो लैंप, सोल्डर रॉड तथा फ्लक्स की आवश्यकता होती है। ठीक है, इसमें क्या क्या होता है तो ब्लो लैंप को जलाकर उसके नीली लौह से जोड़ को गर्म किया जाता है। अब जोड़ पर उपयुक्त फ्लक्स लगाकर सोल्डर रॉड को पिघलाकर जोड़ को भरा जाता है। यदि जोड़ अधिक गर्म हो तो सोल्डर नीचे गिरने लगता है, तो ऐसी स्थिति में ब्लो लैंप को दूर करने Soldering की जाती है। Soldering आयरन की अपेक्षा ब्लो लैंप से जोड़ जल्दी गर्म हो जाती है और अधिक गर्म हो जाती है। Soldering पात्र और कचरी द्वारा, अब देखिए इस विधि के द्वारा Soldering करने के लिए Soldering पात्र, कचरी, सोल्डर रॉड तथा फ्लस्क की आवश्यकता होती है। ब्लो लैंप के द्वारा Soldering पात्र में सोल्डर रॉड के टुकड़े डालकर उसे पिघलाया जाता है। अब जोर फ्लस्क लगाकर गर्म गर्म सोल्डर कचरी द्वारा जोर पर कई बार डाला जाता है। दो तीन बार सोल्डर डालने के बाद ही वह जोर पर चिपकना प्रारंभ करता है, क्योंकि प्रारंभ में डाला गया सोल्डर जोर को क्या कर देता है, गर्म कर देता है। यह जो है नर्म Soldering की एक विधि है। इस विधि में जिस पार्ट को जोड़ना है उसकी सतह पर पहले टीनिंग की जाती है। इसके पश्चात जोड़े जाने वाले दोनों पार्टों की सतह पर सोल्डर की कोटिंग की जाती है। फिर दोनों पार्टों को संयोजित कर क्लैंप कर दिया जाता है तथा जोर वाले स्थान पर फ्लस्क लगाया जाता है। तत्पश्चात उसे गर्म किया जाता है। जब दोनों पार्ट ठंडे हो जाते हैं, जब वे आपस में जुड़ जाते हैं, ठीक है, Soldering आयरन की बीट गर्म होने के बाद टीनिंग करने के लिए उसके बीट पर सोल्डर की एक परत चढ़ाई जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, टीनिंग कहते हैं। Soldering गन द्वारा, देखिए Soldering गन भी आती है, ये देखिए इस प्रकार का आपको गन दिखाई दे रहा है, Soldering गन। इस विधि सर्विसिंग एवं मरम्मत कार्यों के लिए मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है। ये आप नहीं देखे हुईएगा, मेनली ये सर्विस सेंटर में यूज किया जाता है। इस विधि इस विधि का सिद्धांत यह है कि चालक द्वारा प्रवाहित धारा उसमें उष्मित कर देता है। Soldering गन विधि द्वारा सोल्डर करने में तापमान की जाँच करना अत्यधिक कठिन हो जाता है, कठिन कार्य है, क्योंकि इस विधि में ओवर हीटिंग होने की प्रबल संभावना संभावना रहती है। अब ड्रिप सोल्डर द्वारा भी आपको किया जाता है। देखिए ये ड्रिप सोल्डर विधि है, इसमें कैसे किया जाता है ध्यान से सुनिए। इस विधि का प्रयोग उत्पादन और प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पर घटकों के ट्रेनिंग कार्यों के लिए प्रयुक्त होता है। सोल्डर किए जाने वाले अवयवों घटकों को सोल्डर में डुबोकर डुबोया जाता है, जो विद्युत से उष्मित होते हैं। एक विलोडक द्वारा सोल्डर को गतिमान रखा जाता है, जिसमें ताप जो है समरूप रहे और सतह ऑक्साइड मुक्त रहे। मशीन Soldering द्वारा, बाई मशीन Soldering, देखिए इस विधि का प्रयोग मात्रा उत्पादन के लिए होता है, जो इस सिद्धांत पर आधारित है कि प्रयोग किया गया सोल्डर शीघ्रता से सेट होकर ऑक्साइड परत को तोड़ देता है। हार्ड सोल्डर या Brazing विधि, देखिए मेन यहाँ पे समझना है, हार्ड Soldering विधि या Brazing विधि है। देखिए हाँ, ब्रेजिंग व सिल्वर Soldering की हार्ड सोल्डर विधि कहते हैं। यह पक्का जोड़ होता है। दो एक जैसी या भिन्न धातुओं पर कठोर जोड़ लगाने की विधि को हम ब्रेजिंग कहते हैं। देखिए कठोर जो थी जोड़ लगाएगा ना उसे हम क्या कहेंगे, ब्रेजिंग कहेंगे। ब्रेजिंग के लिए सोल्डर आयरन की आवश्यकता नहीं होती है। ब्रेजिंग के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है, तो <clears throat> सोल्डर आयरन की आवश्यकता नहीं होती। इसमें जोड़ लगाने के लिए स्प्लिटर या सिल्वर सिल्वर सोल्डर का प्रयोग में लाते हैं। ब्रेजिंग वेल्डिंग के समान होती है। इसका प्रयोग जो है कटिंग टूल एवं कार्बाइड टिप नल तथा उसकी फिटिंग आदि जोड़ने के लिए रियो रेडिएटर द्वारा आदि बनाने में किया जाता है। ब्रेजिंग के द्वारा ब्रेजिंग के जोड़ अधिक कंपन पर भी नहीं खुलते, यह अस्थायी फास्टनर होता है। पहला समझिए स्प्लिटर। आमतौर पर तांबा एवं जस्ता मिलकर स्प्लिटर तैयार करता है, ठीक है। ब्रेजिंग के लिए प्रयुक्त सोल्डर का हार्ड सोल्डर या स्प्लिटर इसे कहेंगे। इसके द्वारा तांबा, पीतल, लोहा, स्टील आदि जोड़े जाते हैं। तांबा व चांदी के स्प्लिटर के लिए गलनांक 600 डिग्री सेल्सियस से साढ़े आठ सौ डिग्री सेल्सियस, तांबे व जिंक के स्प्लिटर का गलनांक साढ़े छः सौ से साढ़े नौ सौ डिग्री सेल्सियस होता है। सिल्वर नाइट्रेट, इसे सिल्वर सोल्डर भी कहते हैं। इसमें तांबा और चांदी या चांदी और जस्ता मिला होता है। इसमें सुहागा फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसमें मुख्यतः तांबा पाँच भाग होता है, जस्ता तीन भाग होता है, चांदी दो भाग होती है। अधिकतर सुनार लोग इसका उपयोग करते हैं। फ्लक्स का यूज, फ्लक्स का यूज ब्रेजिंग में सभी धातुओं के लिए फ्लक्स के रूप में सुहागा का प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसे पानी में घोलकर प्रयोग किया जाता है। ब्रेजिंग प्रक्रिया क्या है इसके बारे में भी समझ लीजिए, क्योंकि ब्रेजिंग प्रक्रिया भी कभी-कभी पूछ देगा तो उस समय फिर परेशान होइएगा, इसलिए ब्रेजिंग प्रक्रिया भी यहाँ पे समझ लीजिए, ठीक है। चलिए, ब्रेजिंग प्रक्रिया निम्न चरणों में पूरा किया जाता है। पहला, सर्वप्रथम ब्रेजिंग करने वाली सतह का सफाई करना, सही बात है। सबसे पहले क्या कर लेंगे, सफाई कर लेंगे। उसके बाद कार्य जॉब के टुकड़े में फ्लक्स लगा लेंगे। जो कार्य जॉब यहाँ पे हमको कार्य करना है उसके टुकड़े में क्या कर लेंगे, हम फ्लक्स लगा लेंगे। कार्य जॉब को पहले गर्म कर लेंगे, उसके बाद फिल्टर जो है मेटल का प्रयोग करेंगे और अंत अंत में क्या करेंगे, ब्रेजिंग किए गए भाग की सफाई कर लेंगे। क्या कर लेंगे, ब्रेजिंग किए गए भाग की सफाई कर लेंगे। ब्रेजिंग करने की जो विधियां हैं वो कौन-कौन सी है, ध्यान से देखिए। टॉर्च ब्रेजिंग होता है, इस विधि में ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम का प्रयोग होता है। इसमें जोर गर्म करने, जोर गर्म करके ब्रेजिंग छड़ को फ्लक्स के साथ मिलाया जाता है, ठीक है। कुछ इस प्रकार का आपको ये फिगर में दिख रहा है, जहाँ पे गर्म करने वाला ये देखिए, ये टॉर्च जो है यहाँ पे ब्रेजिंग टॉर्च है, ये वर्क प्लेस है जहाँ पे काम हो रहा है, ये ब्रेजिंग रॉड है, ये दोनों जुट रहा है, रॉड है, इसमें गर्म करके इसको जोड़ा जा रहा है, ठीक है। ये वेल्डिंग टॉर्च है, ये ध्यान देखिए, ये टॉर्च है, ये फ्लेम आग है, यहाँ पे फिल्टर मेटल है, ये जॉब है। जॉब सेट मतलब जहाँ पे आप कार्य कर रहे हो वो, ये टॉर्च ब्रेजिंग है पूरा, ठीक है। आगे देखते हैं, दूसरा देखते हैं ड्रिप ब्रेजिंग।
मेनली आपको चार समझना है, तो दूसरा से देखिए ड्रिप ब्रेजिंग क्या होता है कि ड्रिप ब्रेजिंग इस विधि में ब्रेज किए जाने वाले पार्ट्स जो होते हैं उसको पिघलाई पिघली हुई धातु के रासायनिक रासायनिक बाथ में डुबाया जाता है। इसमें जो है स्प्लिटर को कुंठाली में पिघलाया जाता है, इसमें कठिन जोर लगाए जाते हैं। कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा फिगर, देख लीजिए ड्रिप ब्रेजिंग का, गहरी ब्रेजिंग का, डीप ब्रेजिंग का यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। आगे देखते हैं फार्नेक्स ब्रिजिंग क्या होता है, ध्यान से देखिए, फार्नेक्स ब्रिजिंग के बारे में समझ लीजिए। देखिए फार्नेक्स ब्रिजिंग ये दूसरा है, फार्नेक्स ब्रिजिंग। इसमें क्या होता है, इस विधि में ब्रेज जो है मटेरियल अर्थात स्प्लिटर के छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़े जाने वाले पार्ट्स के बीच में रखकर पार्ट्सों को क्लैंप करके भट्टी में रखा दिया जाता है तथा उचित तापमान तक गर्म किया जाता है जिस पर स्प्लिटर पिघल सके। इसके बाद जो है पार्ट्स को बाहर निकालकर ठंडा होने के लिए क्या कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं इंडक्शन ब्रेजिंग क्या होता है, तो इस विधि में इंडक्शन कॉयल द्वारा ब्रेज किए जाने वाले भाग को हाई फ्रीक्वेंसी करंट द्वारा ब्रेजिंग पदार्थ के गलनांक बिंदु तक गर्म किया जाता है। कुछ इस तरीके का आपको दिख रहा है, ठीक है। ये रॉड की तरह जैसे आप लोग पानी गर्म करने वाला रॉड देखें ना, कुछ उस तरीके का होता है। अब देखिए कुछ कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए। कौन कौन सी बातें हैं, क्योंकि टोटल जो स्मरणीय सार का मतलब होता है, स्मरणीय तथ्य का मतलब होता है संपूर्ण चैप्टर का एक निचोड़। जैसे दूध से आप घी, घी छाली निकालते हैं, छाली से फिर आप घी उसको गर्म करके घी बनाते हैं, तो दूध से घी डायरेक्ट आप नहीं बना सकते हैं। तो उसी प्रकार जो दूध से जो घी निकलता है ना, वही आपका ये घी है एक तरीके से। देखिए Soldering प्रक्रिया में जोड़े जाने वाली धातु के अतिरिक्त प्रयोग में आने के लिए तीसरी धातु को मिलाकर फिर धातु अथवा सोल्डर इसे कहेंगे, फिल्टर धातु अथवा इसे क्या कहेंगे, सोल्डर। सोल्डर का निर्माण सीसा व टीन से बनी मिश्र धातु द्वारा किया जाता है। रेडियो टीवी कार्यों के लिए उपयुक्त सोल्डर टीन एवं लेड की प्रतिशत अस्सी और बीस परसेंट में होती है। फ्लक्स अथवा फ्लक्स बाजार में चूर्ण अथवा पेस्ट के रूप में उपलब्ध होता है, ठीक है। फ्लक्स आपके बाजार में पेस्ट के रूप में ही ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा, चूर्ण में कम देखने को मिलता है। ब्लो लैंप द्वारा Soldering करने के लिए ब्लो लैंप सोल्डर रॉड एवं फ्लक्स की आवश्यकता होती है, ठीक है। आगे देखते हैं Soldering आयरन की बीट तांबा का बना था। Soldering आयरन की जो बीट है किसकी बनी होती है, तांबा का, ठीक है। Soldering Brazing एवं वेल्डिंग में वेल्डिंग जोड़ सर्वाधिक मजबूत एवं स्थायी होता है। पूछ देगा आपसे कि किसमें जो है सर्वाधिक मजबूत होता है, किस वेल्डिंग में, तो Brazing वेल्डिंग में, ठीक है। Soldering Brazing एवं वेल्डिंग में किसमें, Brazing में सर्वाधिक मजबूत होता है। सोल्डर का जो गलनांक जोड़ी जाने वाली वस्तु के गलनांक से कम होना चाहिए। Soldering आयरन की अपेक्षा ब्लो लैंप में बड़े जोर लगाए जा सकते हैं। Brazing करते समय पीतल का प्रयोग सोल्डर के रूप में किया जाता है। नर्म Soldering जो है 450 डिग्री सेल्सियस पे कम पर की जाती है और जो हार्ड होता है वो 450 से अधिक पे की जा सकती है। Soldering करने के लिए देखिए, Soldering करने से पहले टिनिंग की जाती है, सही बात है। Brazing करते समय सोल्डर के रूप में पीतल का प्रयोग करते हैं। टीन का जो गलनांक है 232 डिग्री सेल्सियस है। टाका लगाने के लिए Soldering फ्लक्स का उपयोग सतह के से ऑक्साइड हटाने हेतु करते हैं। तो ये आपका Soldering एवं Brazing चैप्टर हो गया डन, ठीक है, क्या हो गया, डन हो गया। अब इसकी क्वेश्चन आंसर करने की बारी है, तो जल्द ही हम आपका इसका क्वेश्चन आंसर अगले वीडियो में हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। तब तक आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो टेलीग्राम से जाकर के आप इसका पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। कंप्लीट कल हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर भी कर लेंगे। आज छठा चैप्टर कंप्लीट है, बस आपका मात्र आपका थर्टी फोर चैप्टर और पढ़ना है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं।